दोस्तो आज भारत और न्यूजिलैंड के बीच में एक प्रेक्टिस मैच केला गया और ये मैच बेहदी रोमांचक देखने को मिला तो ऐसे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे भारत और न्यूजिलैंड के अभियास मैच का पूरा रोमांच हाइलाइट्स तो ऐ जैसे में आप इस वीडियो को अन तक जरूर देखेगा और एक लाइक जरूर करिएगा जैसे कि आप और हम सभी जानते हैं कि 5 अक्टूबर से वर्ल कप का आगाज होने वाला है और इस समय सभी टीमें एक दूसरे के साथ वाम अप मैच खेल रही है वहीं आज भारत और न और के बाद दोनों ने अपने गेर बदले और तावर तोड़ बल्ले बाजी करते हुए भारत को 10 ओवर में 79 रन तक पहुचा दिया जिसके बाद भी ये दोनों नहीं रुके और तावर तोड़ बल्ले बाजी करनी जारी रखी जहां चौधवे ओवर में गिल ने अपनी 50 करने आए कोहली ने रोहीद के साथ मिलकर भारत की पारी को आगे बढ़ा रहे थे जिसके बाद 29 वे औवर में इन दोनों में अपना शदक पूरा कर लिया और इसी के साथ में भारत का स्कोर 200 रनों के बार पहुंच गया लेकिन उसके बाद रोही शर्मा जादा देर तक नहीं टिक पाए और 111 रन पर आउट हो गया जिसके बाद में बल्ले बाजी करना है आयर भी सिर्फ 5 रन ही बना सके जहां आयर और रोही दोनों को बोल्ट ने आउट किया लेकिन इसके बाद में सूर्य ने आते ही ताबर तोड बल्ले बाजी करनी शुरू कर दी जहां दोस्तों आपको बता दें कि कोहली और सूर्य ने 40 ओवर खत्म होने तक भारत को 269 रन तक पहुंचा दिया हालगि उसके बाद जर ने 49 रन बनाए और इस तरह से भारत ने 50 ओवर में 366 रन बनाए वही न्यूजिलेंड के लिए बोल्ट ने तीन विकिट लिये जिसके बाद में न्यूजिलेंड की टीम इस लक्षे का पीछा करने मैदान पर आई न्यूजिलेंड के लिए रचिन रविंद्रू और डिवा के बाजी करना एक केन विलियमसन जिसके बाद विलियमसन और कॉनवे ने मिलकर न्यूजिलेंड की पारी को आगे बढ़ाया खास तोर पर कॉनवे अटेक करके खेल रहे थी तो वहीं दूसरी और से विलियमसन सिंगर डबल से पारी को आगे बढ़ा रहे थी आपको बता द दोनों ने न्यूजलेंड को 25 वे ओवर में 150 रनों के पार पहुंचा दिया लेकिन उसके बाद बुम्रा ने एक साथ न्यूजलेंड के दो बड़े जटके दिया आपको बता दें कि जहां पहले तो वीलियमसन को 61 और कॉन्वे को 72 रन पर आउट कर दिया जिसके बाद में बल पहुचाने की कोशिश की और अब अन्तिम 10 ओवर में न्यूजलेंड को जीतने के लिए 148 रनों की जरुवत थी हाला कि अन्तिम के कुछ ओवर में जरूर फिलिप्स और लेथम ने अटेकिंग बल्ले बाजी की लेकिन उन्होंने न्यूजलेंड के लिए 45 गेदों में 80 रन तो आपको क्या लगता है भारत इस बार वर्ल्ड कप जीत पाएगी है नहीं कमेंट करके जरूर बताइएगा